हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है सौम्य और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल Somya Tech. आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा अब अपने पीसी या फिर laptop में cp Plus का जो CCTV camera है उसको आप कैसे प्ले कर सकते हैं, चाहे वो आप Windows का laptop यूज़ कर रहे हो या फिर मैक का, कोई भी laptop हो, आप कैसे आपका CCTV camera को प्ले कर सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक। तब तक मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो दूसरों को शेयर भी कर दीजिए। तो सबसे पहले आप अपने पीसी में कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर दीजिए। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सर्च कीजिए cp plus software. तो यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर बाय cp Plus लिखा आ रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे सॉफ्टवेयर का जो इंटरफेस है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारा सॉफ्टवेयर देखने को मिलेगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपका अगर ऑरेंज मॉडल है तो यहाँ पे ऑरेंज लिखा आ रहा है और ये नीचे यहाँ पे जो आपको दिख रहा है KVMS Pro Win, तो यहाँ पे आप Windows के लिए अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो KVMS Pro Win लिखा है उसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे राइट साइड पे डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है, उसके ऊपर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप मैक laptop में ये डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको KVMS Pro Mac का भी ऑप्शन मिलता है, तो इसको भी आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इंडिगो मॉडल यूज़ कर रहे हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे नीचे इंडिगो का भी सारा सॉफ्ट सारा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। इंडिगो में आप यहाँ पे I V M S two thousand Win का ऑप्शन मिल रहा है, उसको आप Windows के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। और ऊपर यहाँ पे Indigo I V M S two thousand Mac के लिए भी मिल रहा है, आप इसको भी मैक के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपका जिस भी मॉडल का dvr है आप उसके अकॉर्डिंग आपका जो सॉफ्टवेयर है आप यहाँ पे डाउनलोड कर दीजिए। डाउनलोड करने के बाद तो डाउनलोड करने के बाद सिंपली आप डाउनलोड लोकेशन पे आ जाइए। यहाँ पे आपको जो सॉफ्टवेयर आपने डाउनलोड किया है WinRAR की मदद से आप इसको एक्सट्रैक्ट कर दीजिए। अगर आपके पास WinRAR software नहीं है तो आप यहाँ पे सिंपली WinRAR टाइप टाइप करके इसको यहाँ पे डाउनलोड कर दीजिए और इसको इंस्टॉल कर दीजिए। उसके बाद ये जो सॉफ्टवेयर है आप इसको राइट क्लिक करके यहाँ से WinRAR की मदद से एक्सट्रैक्ट कर दीजिए।
अब सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए सॉफ्टवेयर के ऊपर राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर का एक ऑप्शन शो हो रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। फिर आप यहाँ पे परमिशन मांगेगा, उसको येस कर दीजिए। टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के लिए ऑप्शन है, इसको आप चेक करके इसको यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिए। फिर आपको सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट करना है और यहाँ अगर आप लोकेशन चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं, वरना यहाँ पे आप नेक्स्ट दे देंगे। जैसे आप नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे आपका जो सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पे इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल होने में लगभग डेढ़ से दो मिनट का टाइम भी लग सकता है। तब तक मैं अपने वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड कर देता हूँ।
इंस्टॉल कंप्लीट होने के बाद आपके डेस्कटॉप में KVMS Pro नाम से एक आइकन क्रिएट हो जाएगा। आप उसको डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पे रन KVMS Pro को टिक करके यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देंगे। इससे होगा कि आपका जो software है वो ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। अभी आपको ये कुछ परमिशन मांग रहा है तो आपको सिंपली इस परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसका पासवर्ड सेटअप करने के लिए ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो आपको सिंपली इसका जो पासवर्ड है वो सेटअप कर लेना है। तो ऊपर आपको यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन शो हो रहा है, तो पासवर्ड में आप इसको नंबर, न्यूमेरिक और सिंबल सब मिला के एक पासवर्ड क्रिएट कीजिए और सेम पासवर्ड को आप रिपीटली यहाँ पे नीचे कंफर्म पासवर्ड पे लिख लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑटो लॉगिन पे क्लिक करके इसको नेक्स्ट कर देना है। अब आपको यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर देना है। तो यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन है, आप तो उनमें से आप कोई भी तीन क्वेश्चन को सिलेक्ट करके आप यहाँ पे आंसर दे के इसको फिनिश कर दीजिए। उसके बाद आपका जो software है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ओपन होके आपके सामने आ जाएगा। तो अब आपको सिंपली यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे डिवाइस का ऑप्शन शो हो रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको ऊपर एक ऑटो सर्च और एक ऐड का ऑप्शन शो हो रहा है, तो आपको सिंपली ऐड के ऊपर क्लिक करना है। तो जिससे आप ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक मेन्यू शो हो जाएगा जिसमें कि आपका जो डिवाइस का सीरियल नंबर है, आईपी एड्रेस है, नाम है, यूज़र आईडी और पासवर्ड एंट्री करने के लिए आपको ऑप्शन आ रहा है। सीरियल नंबर वगैरह कलेक्ट करने के लिए आप सिंपली आपका जो dvr है उसको ओपन कर दीजिए। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे राइट क्लिक करके मेन मेन्यू पे आ जाइए और यहाँ पे जो स्विच यूज़र लिखा है उसके ऊपर क्लिक करके आपका जो dvr का पासवर्ड है उस, उसको एंट्री करके आपका dvr को ओपन कर दीजिए। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन पे जाना है। सेटिंग के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक नेटवर्क का ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लेफ्ट साइड में नीचे एक इंस्टा ऑन क्लाउड का ऑप्शन शो हो रहा होगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले चेक करना है कि आपका जो dvr का स्टेटस है वो यहाँ पे ऑनलाइन है कि नहीं। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे आपका dvr का सीरियल नंबर मिल जाएगा, तो उस सीरियल नंबर को आप यहाँ पे पहले नोट कर दीजिए। अगर आपका dvr का स्टेटस यहाँ पे ऑफलाइन शो कर रहा है तो मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे ऑनलाइन करते हैं उसका लिंक दे दूंगा। उस वीडियो को देख के आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आपका जो dvr है उसको ऑनलाइन कर दीजिए।
तो सबसे ऊपर यहाँ पे आपको डिवाइस नेम शो कर रहा होगा। डिवाइस नेम पे मैं यहाँ पे CCTV दे देता हूँ, आप यहाँ पे चाहे तो कोई भी नाम यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको मेथड टू ऐड का ऑप्शन शो कर रहा है, तो यहाँ पे आपको आईपी डोमेन का ऑप्शन शो कर रहा होगा, उसको आप यहाँ पे क्लिक करके इसको सीरियल नंबर पे सिलेक्शन कर दीजिए। अब आपको नीचे यहाँ पे सीरियल नंबर फिल करने के लिए एक ब्लैंक बॉक्स शो हो गया होगा, तो यहाँ पे आप अपना DVR का सीरियल नंबर इनपुट कर दीजिए। फिर आपको नीचे यहाँ पे यूज़र नेम पूछ रहा होगा, तो यूज़र नेम आप यहाँ पे आपका DVR का जो भी यूज़र आईडी है आप यहाँ पे इनपुट कर दीजिए। मेरे यहाँ पे यूज़र आईडी एडमिन है तो मैं यहाँ पे एडमिन दे देता हूँ। अगर आपका एडमिन की जगह और कोई यूज़र आईडी है तो आप सिंपली यहाँ पे वो दूसरा यूज़र आईडी यहाँ पे इनपुट कर दीजिए। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो यहाँ पे आप अपना DVR का जो भी पासवर्ड है वो आप यहाँ पे इनपुट कर दीजिए। उसके बाद नीचे आपको एक सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन शो हो रहा होगा, सिंपली आप वहाँ पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे आपका जो DVR का स्टेटस है वो यहाँ पे ऑनलाइन शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर जो प्लस का सिंबल दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक लाइव व्यू का ऑप्शन शो हो रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। फिर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपने जो आपका DVR का नाम दिया था वो यहाँ पे लेफ्ट साइड में शो हो जाएगा। उसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे आपका जो कैमरा है वो यहाँ पे प्ले हो जाएगा। तो इस तरह से सारे स्टेप को फॉलो करके आप अपने पीसी या फिर laptop में आपका जो CCTV camera है उसको आप प्ले करके देख सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you so much.